देश में कोरोना महमारी ने तबाही मचा रखी है लेकिन इस महमारी के बीच एक बात सबने नोटिस की होगी कि कोरोना संक्रमन का प्रभाव गाओं में या शहर के निम्न वर्ग ये तबके पर बहुत जादा नहीं पड़ा है जितना की मध्य वर्ग या फिर उच्छे वर्ग पर पर रहा है हमारी कहने का ये मतलब बिलकुल नहीं है कि गाओं में या फिर सहर के निम्न वर्ग पर कोरोना का असर बिलकुल ही नहीं पड़ा है लेकिन जब उच्छे वर्ग और मध्य वर्ग इसे तूलना किया जाए तो ये बहुत हद तक कम है इस बात का खुलासा हाली में जारी अमेरिका के एक रिसर्च में भी हुआ है अमेरिका की कैलिफोर्निया इंवर्सिटी के एक रिसर्च के मुताबिक जो लोग शारेरिक स्रम नहीं करते या बहुत ही कम करते हैं उनमें कोरोना का संक्रमन बहुत घातक साबित हो सकता है वहीं जो लोग सरीर से बेहत क कम मेहनत करते हैं एसे लोगों को संक्रमित होने पर होस्पिटल में भरती कराना परता है याने संक्रमन का प्रभाव बहुत जदा होता है और यही वजा है कि ऐसे मरीजों में मौत का आकरा भी ज़ tasted रहा वहेहीं शारेरिक मेहनत करने वाले लोग अगर कोरोना से संक्रमित हो भी जाते हैं तो उन्हें कोरोना का वाइरस ज्यादा नुक्सान नहीं पहुचा पाता है और वो जल्दी ठीक भी हो जाते हैं ब्रेटिस जनरल अफ सपोर्ट मेडिसीन ने प्रकासित इस रिसर्च में बताया गया है कि धुंपान, मोटापा, डाइबिटीज, हाई बलड प्रेसर, हिर्दय रोग और केंसल जैसी बिमारियों से पिरित लोगों में भी कोरोना होने पर इसके संक्रमन का गंभीर होने का खत में क्यों कोरोना संक्रमन उतना घातक नहीं है जितना के शहरों में है इसके पीछे की सबसे बड़ी वज़ा जीवन सेली है दरसल गाउं के लोगों की जीवन श्रीली शारड़िक स्रम वाली रही है जिसके कारण कोरोना का वायरस ग्रामें-शेत्रों में ज्यादा नुकसार नहीं पहुचा पाया है कहा जा रहा है कि अमेरिका ब्रि्टेंश समेथ विक्सित देशों में कोरोना का संक्रमन बेकाबु होने की मुख्य वज़ा यही हो सकती है क्योंकि जीवन शैली और आदुनिक तकनीक के कारण एरोपिये अमेरिका जैसे देसों में लोग जादा शाररिक मेहनत नहीं करते जिसके वज़ा से वहाँ संक्रमन बेकाबू भी हुआ है अभी हाला कि भारत में भी संक्रमन बेकाबू हो गया है ऐसे में समझने वाली बात ये है कि हम सब के लिए शाररिक मेहनत बहुत जरूरी है सब्सक्राइब करें परिया वरन पोस्ट